बड़े बनो पर उसके सामने नहीं जिसने तुम्हें बड़ा किया है। और ये बात अपने जिंदगी में हमेशा आप सभी याद रखना। एक्चुअल में याद सभी रखते हैं, लेकिन एक समय ऐसा आता है लाइफ में जहां पर आप अपने आप को सही साबित करने के लिए आप अपने मम्मी पापा से भी लड़ने लगते हैं और लोगों के सामने ही उन पर चिल्लाने लगते हैं कि मैं सही हूं, वो गलत है। लेकिन हाँ, एक बात हमेशा याद रखिएगा, अगर लाइफ में कभी भी ऐसा पल आए ना, वहां पर आपको शांत रहना है। क्या रहना है? शांत रहना है। याद रखिएगा मेरी बातों को। और इसी को बोलते हैं संस्कार। और यही संस्कार अगर आपके अंदर रहेगा तो इन रिटर्न कल आपका बेटा भी आपकी तरह ऐसे ही रिएक्ट करेगा और ये देखकर आपको खुशी होगी। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट प्रैक्टिस सेट जो है आप success key98 का हमारा एप्लीकेशन गूगल प्ले से, गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद आप वहां पर जाकर दे सकते हैं, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में किसी भी एग्जाम का, एसएससी, रेलवे या फिर बैंक का। और अगर वहां से 349 वाला पैकेज बाय करते हैं तो जो वैलिडिटी है वो एक साल का होगा, यानी एक साल तक आप एग्जाम दे सकते हो कोई भी एग्जाम, ठीक है। और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 20 फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। उसके पहले क्लास का टाइमिंग एक बार देख लेना। और एक बात मैं आप सभी को याद दिला दूं कि 2 बजे वाला क्लास जो जीएस का है उसका PDF नंबर आपका चार और पांच, चार और पांच नंबर क्लास का PDF अप टू डेट नहीं है, तो वो भी आपको आज अप टू डेट कर दिया जाएगा। तो टेलीग्राम पर आप सभी जुड़े रहना, आपको PDF वहां पर शेयर मिल जाएगा, ठीक है। टेलीग्राम का लिंक जो है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का पहला प्रश्न है, 24 और 25 फरवरी को किस देश के राष्ट्रपति जो है वो भारत आने के लिए तैयार है? तो आप सभी को पता है अभी हाल फिलहाल में जो है अमेरिका के राष्ट्रपति यानी कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो आने वाले हैं और इसको लेकर तैयारी बहुत चल रही है। आपने अभी देखा होगा अहमदाबाद गुजरात में आ, जो भी वहां पर झोपड़ी है, स्लम एरिया है, उसको दीवार से ढका जा रहा है ताकि वहां की गरीबी जो है वो डोनाल्ड ट्रंप ना देख पाए। अभी आप सोशल मीडिया में बहुत सारे न्यूज चैनल में आप देख पा रहे होंगे ये न्यूज। तो इससे आपको अनुमान लग गया होगा कि अभी अमेरिका के जो राष्ट्रपति है वो इंडिया आने वाले हैं और न्यू दिल्ली और गुजरात में वो जो है वो जाएंगे। अगला प्रश्न हमारे सामने है, नागरिक उड्डयन मंत्रालय यानी मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने किस राज्य में उड़ान योजना के तहत पहली हेलीकॉप्टर सेवा को हरी झंडी दे दी है? तो आप पहले ये समझो कि जो सिविल एविएशन, ये जो मंत्रालय है नागरिक उड्डयन मंत्रालय, ये मंत्रालय किसके पास है? तो आप बोलेंगे भैया ये मंत्रालय जो है ना, ये मंत्रालय आप सभी का भैया हरदीप सिंह पुरी जी के पास है। तो इस मंत्रालय के जो मिनिस्टर हैं उनका नाम याद रखिएगा। और उड़ान योजना के तहत वो पहली हेलीकॉप्टर जो सेवा है जिसको हरी झंडी दिखाई गई है, वो दिखाई गई है किस राज्य के लिए? तो उत्तराखंड के लिए, उत्तराखंड के देहरादून में, ये भी याद रखना। और उत्तराखंड के सीएम कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत, कैपिटल देहरादून। और राज्यपाल कौन है? तो बेबी रानी मौर्य। अगला प्रश्न हमारे सामने है, और एक बात, वीडियो को लाइक कर कर जाइएगा अगर क्लास पसंद आता है डेली सुबह साढ़े चार बजे वाला तो। अगला क्वेश्चन है, तमिलनाडु सरकार ने किस क्षेत्र को विशेष कृषि क्षेत्र के रूप में जो है वो संरक्षित घोषित करने का निर्णय लिया है? Tamil Nadu government has decided to declare which region as a protected special agriculture zone. और वो जोन है, वो रीजन कौन सा है, वो क्षेत्र कौन सा है? तो कावेरी डेल्टा रीजन, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका डी, कावेरी डेल्टा क्षेत्र। और अगर बात किया जाए तमिलनाडु को लेकर तो वहां के सीएम कौन है? इडापडी के पलानीस्वामी। राज्यपाल कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। और कैपिटल क्या है? तो वो है आपका चेन्नई। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कहां के गवर्नर को पुनर्गठित विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवाचार परिषद का प्रमुख बनाया गया है? The governor of where will head the reconstitute science technology and innovation council. तो जम्मू एंड कश्मीर के, और जम्मू एंड कश्मीर के राज्यपाल कौन है? उपराज्यपाल, तो वो है आपकी गिरीश चंद्र मुर्मू। और लद्दाख का, तो लद्दाख है कृष्णा और राधा कृष्णा माथुर। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत का सबसे बड़ा वायु गुणवत्ता निगरानी नेटवर्क किस शहर में आया है? India largest air quality monitoring network has come up in which city? और वो शहर है आपका मुंबई में, ठीक है। मुंबई का आ, मुंबई की बात कर रहा हूं, मुंबई कहां पड़ता है? तो महाराष्ट्र का राजधानी है मुंबई। वहां की सीएम कौन है? उद्धव ठाकरे। और राज्यपाल तो भगत सिंह कोश्यारी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, एचडीएफसी बैंक के मुख्य डिजिटल अधिकारी यानी चीफ डिजिटल ऑफिसर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? उनका नाम आपको बताना है। नाम बताऊं उससे पहले आप सभी को मैं एक बात बोल दूं, आप सभी को ना कमेंट कर कर यह बताना है कि एचडीएफसी बैंक का सीईओ कौन है। हालांकि साढ़े ग्यारह बजे वाले रात के करंट अफेयर के रिवीजन क्लास में मैंने आपको ए टू जेड बताया हूं इन, इसके, इनके बारे में बहुत बार। तो आज का आपका पहला प्रश्न ये है कि एचडीएफसी बैंक का सीईओ कौन है, उस बैंक का हेडक्वार्टर कहां पर है और उसी बैंक का ना टैग लाइन कहां पर है, यह भी आपको कमेंट कर कर बताना है। यानी एचडीएफसी बैंक के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो से कमेंट बॉक्स में बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, स्टीव स्मिथ को हराकर कौन बनेगा ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट खिलाड़ी? और आपको मैं बता दूं, पिछले दो साल से लगातार स्टीव स्मिथ जो बहुत अच्छे बैट्समैन बोल सकते हो, लाजवाब बैट्समैन है ऑस्ट्रेलिया टीम के, वो पिछले दो साल से ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट प्लेयर के नाम से जो है इनको अवार्ड दिया जा रहा था। यानी बोल सकते हो Australian cricket player of the year का जो टैग है वो स्मिथ को दिया जा रहा था। लेकिन इस बार एक वोट से हराकर इस बार ऑस्ट्रेलियाई cricket player of the year का पुरस्कार जो है वो चला गया है डेविड वार्नर के नाम पर। तो याद रखिए, क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और डेविड वार्नर भी बहुत लाजवाब प्लेयर है, आप सभी जानते हैं आईपीएल में सनराइजर हैदराबाद की टीम से भी खेलते हैं। और अगर वहीं पर बात करें ऑस्ट्रेलिया को लेकर, तो ऑस्ट्रेलिया कैपिटल क्या है? कैनबरा। मुद्रा क्या इस्तेमाल करते हैं? Australian dollar. और वहां के प्रधानमंत्री कौन है? Scott Morrison. अगला प्रश्न हमारे सामने है, army college of military engineering इसके द्वारा विकसित किया गया है गन शॉट लोकेटर डिवाइस, जिसका नाम आपको बताना है। अब ये है क्या? देखो, कहीं पर भी कोई बंदूक चलाता है, फायरिंग करता है, तो एक गन शॉट लोकेटर डिवाइस होता है जो पता लगा पाता है कि ये फायरिंग कहां पर हो रही है, ठीक है। और ये मैं आपको बता दूं, यह जो विकसित किया गया है ना गन शॉट लोकेटर डिवाइस, ये सबसे सस्ता डिवाइस, जो सबसे सस्ती, सबसे चीप, सबसे सस्ता डिवाइस जो है वो विकसित किया गया है किसके द्वारा? तो army college of military engineering के द्वारा। और इसका नाम क्या रखा गया है? दुनिया में सबसे चीप, सबसे सस्ती यह लोकेटर डिवाइस है और इसका नाम रखा गया है आपका पार्थ। ऑप्शन नंबर आपका डी। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, तो इसको एक बार ध्यान से आप सभी देखिएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सेलिसबरी मैदान में भारत और ब्रिटेन के बीच आयोजित अभ्यास का नाम क्या है, यह आपको बताना है, ठीक है। एक एक्सरसाइज कंडक्ट होने वाला है इंडिया और यूके के बीच में सेलिसबरी प्लेन्स में, ठीक है। और ये कहां पड़ता है, तो ये पड़ता है आपके ब्रिटेन में, यूके में पड़ता है, ठीक है। और उस अभ्यास का नाम क्या है, अजय वेरियर, ऑप्शन नंबर आपका डी। और एक बात, अगर बात करें ब्रिटेन के पीएम कौन है, प्रधानमंत्री, तो बोरिस जॉनसन। कैपिटल क्या है, तो वो है लंदन। और मुद्रा वहां पर क्या इस्तेमाल की जाती है, तो पाउंड स्टर्लिंग। अगला प्रश्न हमारे सामने है, एक किताब है प्रोफेसर रामाकृष्ण राव की एक पुस्तक है जिसका नाम क्या है, a child of destiny and autobiography. इस किताब का अनावरण किसने किया है, यानी इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है, तो इसका उद्घाटन किया गया हमारे देश के उपराष्ट्रपति जिनका नाम है वेंकैया नायडू, ठीक है। और इस किताब के राइटर कौन है, लेखक कौन है, तो इस किताब के लाइक पहले आपको बता दूं और एक बात, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, आप याद रखना अपनी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और बुक्स के ऊपर एक क्लास आपको मैं दूंगा, जितने भी इंपॉर्टेंट बुक है, ठीक है ना, इसको लेकर आप बिल्कुल भी टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, ठीक है। चलो अगला प्रश्न हमारे सामने है, नंदू कुलकर्णी जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वह एक प्रसिद्ध क्या है, तो वह एक जर्नलिज्म है, पत्रकार जो कलकत्ता में काम करते थे, बहुत बड़े पत्रकार बोल सकते हो कलकत्ता के। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, भारत प्रशांत क्षेत्र में तैनात नए पूर्वी बेड़े के कमांडर के रूप में किसे पदभार दिया गया है? New Eastern Fleet commander deployed across the Indian Pacific region, और उनका नाम है संजय वात्स्यायन, ऑप्शन नंबर आपका डी, राइट। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य ने छात्रों में पढ़ने की आदत को बढ़ावा देने के लिए रीडिंग मिशन शुरू की शुरू किया है? एक मिशन शुरू शुरू किया गया, रीडिंग मिशन। हालांकि अगर आप थोड़ा बचपन में जाओगे अपने, तो पहले बचपन को बच्चों को रीडिंग करवाया जाता था, याद है ना, लेकिन अब ये सब आदत क्या छूटता चला जा रहा है। तो एक मिशन चलाया गया है रीडिंग मिशन, ताकि बच्चे की जो पढ़ने की हैबिट है वो अच्छी हो पाए। और ये मिशन चलाया जा रहा है हरियाणा राज्य सरकार के द्वारा, जो अच्छी बात है। और हरियाणा के सीएम कौन है? मनोहर लाल खट्टर। राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य। और कैपिटल क्या है? तो वो है आपका चंडीगढ़। तो ये थे आपकी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 20 फरवरी का। इसका पूरा PDF आपको success key98 dot in पर मिल जाएगा या फिर हमारे टेलीग्राम के ऊपर। क्लास अच्छा लगा होगा तो एक लाइक आप सभी कर कर ही जाइएगा। बाकी आप सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।